हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। I hope आप सब अच्छे होंगे। Cooking with kiran channel पर आपका welcome है। आज मैं आपके लिए एकदम टेस्टी वाले Chole की रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम मटका में Chola बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर दो कटोरी काबुली चना लिया था। इसे मैंने रात भर पानी में भिगो कर रख दिया था और कुकर में डालकर इसे मैं पाँच सीटी देने तक पका ली हूँ। और ये देखिए, इस तरह से आप प्रेस करिएगा तो चने एकदम सॉफ्ट होने चाहिए, इतना हमें इसे बॉईल कर लेना है। अब मैं कुछ खड़े मसाले ले रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर दो तेज़पत्ता, एक इंच मैंने यहाँ पर दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक हरी इलायची और एक बड़ी वाली काली इलायची ली है, और काली मिर्च पाँच छः और चार पाँच मैंने यहाँ पर लौंग लिया है, और एक चम्मच मैंने यहाँ पर जीरा लिया है, और एक चम्मच मैंने यहाँ पर गरम मसाला लिया है, एक चम्मच मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर लिया है, एक चम्मच मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर लिया है, और एक चम्मच मैंने यहाँ पर आमचूर पाउडर लिया है। इसके जगह पर आप चाट मसाला भी ले सकते हैं। और एक चम्मच मैंने यहाँ पर नमक लिया है, और एक दो चम्मच हरी धनिया काट लीजिएगा, थोड़ी अदरक और हींग ले लीजिएगा। अब हम इसमें टमाटर, प्याज और लहसुन कुछ भी नहीं डाल रहे हैं। तो हमें सबसे पहले उसकी ग्रेवी बनाने के लिए कुछ तो चाहिए। तो मैं यहाँ पर जो चने बॉयल करके रखी थी इसका मैं पेस्ट बनाऊंगी। इससे हमारी बहुत ही टेस्टी ग्रेवी तैयार होगी। तो ये आपके लिए ट्रिक है। ये देखिए, इस तरह से मैंने आधा कटोरी से थोड़ा ऊपर चनों को पीस लिया है। और ये देखिए, एकदम पेस्ट जैसे ही इसे हमें, जैसे हम प्याज और लहसुन और टमाटर का पेस्ट बनाते हैं उस तरह से ही इसका पेस्ट बना लें। आप इस तरह से प्रेस करके भी बना सकते हैं, लेकिन उससे इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा और टेक्सचर भी नहीं आएगा, तो इसलिए आप पीस लीजिएगा। अब हमने जो यहाँ पर मसाले लिए थे उसे हम एक बाउल में मिक्स करेंगे और इसका हम पेस्ट बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर गरम मसाला, हल्दी, लाल मिर्च, आमचूर पाउडर और नमक मैं इसमें मिक्स करूँगी। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे हम अच्छे से एकदम पेस्ट तैयार कर लेंगे। बहुत हम इसे गाढ़ा भी नहीं रखेंगे और बहुत पतला भी नहीं करेंगे, मतलब आधा ग्लास के लगभग इसमें आप पानी मिक्स कर दीजिएगा, जिससे कि जब हम मसाला भुने तो मसाले हमारे जले ना और एकदम अच्छा सा हमारे मसालों में फ्लेवर आ जाए। तो थोड़ी देर के लिए इसे हम रखेंगे भी तो उससे भी हमारे मसालों में बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। तो ये ट्रिक आप ज़रूर फॉलो करिएगा, आपके Chole भी इसी तरह से बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से एकदम मिक्स करके अब इसे मैं चार पाँच मिनट के लिए साइड में रख दूँगी। और हम Matka chola बनाने जा रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर गैस पर मटका रख दिया है और एकदम इसे हमने गरम कर लिया है। अब मैं इसमें ऑयल डालूँगी। तो आप यहाँ पर कोई भी ऑयल ले सकते हैं, या घी भी ले सकते हैं, रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, सरसों का तेल भी ले सकते हैं। तो मैंने दो बड़े चम्मच इसमें सरसों का तेल डाला है और मैं यहाँ पर थोड़ी सी खड़ी वाली हींग ले रही हूँ। आप अगर पाउडर डाल रहे हैं तो वन फोर टी स्पून ले सकते हैं। और मैंने जो यहाँ पर खड़े गरम मसाले लिए थे वो मिक्स करके इसे थोड़ा सा मैं चटकने दूँगी दो मिनट के लिए। फिर मैंने अदरक और मिर्च को थोड़ा सा मैंने बारीक काट लिया था, उसे भी डालकर दो मिनट के लिए हम इसे भी भून लेंगे। और उसके बाद हमने जो ये मसाला का पेस्ट बनाया था इसे डालकर इसे भी हम तीन चार मिनट के लिए भून लेंगे कि जिससे एकदम मसालों में अच्छी सी खुशबू आने लगे। आप चेक कर लीजिएगा कि बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगे और नीचे से मसाले हमारे जले भी ना, इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। भूनते टाइम आप इस तरह से चेक कर लीजिएगा, चार पाँच मिनट में भुन जाते हैं एकदम अच्छे से ये मसाले, जिस अकॉर्डिंग इसमें पानी हम ऐड करते हैं। अब हमने जो यहाँ पर काबुली चने का पेस्ट बनाया था उसे इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे भी हम चार पाँच मिनट के लिए भून लेंगे क्योंकि ये कच्चा ना लगे, इसके लिए इसे भुनना बहुत ज़रूरी है। तो आप मीडियम फ्लेम पर इसे चार पाँच मिनट के लिए भून लीजिएगा। और हमारे मसाले भून चुके हैं। अब हमने जो चना बॉईल करके रखा था वो इसमें डालेंगे और इसे भी डालकर मीडियम फ्लेम पर चार पाँच मिनट के लिए देखिए हमने भून लिया है और एकदम सभी मसाले चने में मिक्स हो चुके हैं। अब आपको जितनी इसमें ग्रेवी अगर रखनी है तो हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर एक गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं और उसी अकॉर्डिंग इसमें नमक जाएगा। तो आप दोनों बातों का ध्यान रखिएगा। इसे अच्छे से मिक्स करके चार पाँच मिनट या दस मिनट के लगभग मीडियम फ्लेम पर हम पका लेंगे। आप ध्यान रखिएगा कि जले ना हमारे नीचे से चने, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। दो तीन बार आप चलाते हुए इसे पका लीजिएगा। और ये देखिए मैंने इसे लगभग दस मिनट तक पकाया है और ये एकदम सुपर टेस्टी हमारे Chole बनकर तैयार हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा अदरक को इस तरह से जुलियन में काट लिया था और मिर्च, धनिया, सभी चीज़ों को मिक्स करके अब इसे हम सर्व करेंगे। ये टेस्टी टेस्टी Chole हमारे सर्व करने के लिए तैयार हैं। और ये देखिए मैंने छोलों को राइस और पूरी के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो इसके साथ भटूरा भी बना सकते हैं। आपको जैसे पसंद हो उस तरह से आप इसे इंजॉय करिए। और ये सुपर टेस्टी Chole आप एक बार ज़रूर बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Cooking with kiran channel को सब्सक्राइब करें। Thank you.